तो फ्रेंड्स, जैसे कि आजकल रूमर है कि जनाब और madam का कोई एक जो है टीवी शो आने वाला है जो कि सिलसिला पर बेस्ड है, यानी कि जो पुरानी फिल्म है अमिताभ बच्चन की सिलसिला, उसी पर बेस्ड है। चलिए वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि क्या किस पे बेस्ड है और वाकई में कोई ऐसा टीवी शो आ रहा है कि नहीं आ रहा है। लेकिन जिस तरह से madam अपनी ब्यूटी का और बाकी अपनी फिजिक का बहुत ज़्यादा ध्यान रख रही हैं, तो उससे तो डेफिनेटली लग रहा है कि कुछ ना कुछ तो प्रोजेक्ट है। चलिए वो तो वक्त के साथ पता चल ही जाएगा। अब madam जो है थोड़ी एक्टिव हो गई हैं पहले से, वैसे भी बहुत ज़्यादा डाउन चले गए हैं व्यूज़ और कमाई का और कोई ज़रिया है नहीं और शो का आने का अभी कुछ कंफर्म है नहीं। तो चलो भाई, अब थोड़े थोड़े दिन में ही सही, ज़्यादा दिन ना करके व्लॉग ही डाल दिया जाए। वो अलग बात है कि व्लॉग डालने ना डालने से अब पब्लिक को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, लेकिन madam तो madam है, फिर भी एफर्ट तो लेंगी। तो madam ने डाला है व्लॉग, आइए देखते हैं, करते हैं उसका review start. Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाली video की नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाए। व्लॉग की स्टार्टिंग में ही दिखा दिया है भाई खाना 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 और खाना, और सिर्फ हम madam के व्लॉग में यही रह गया है, पकाना और खाना, अपने लिए पकाना या फिर बेबी के लिए पकाना और जस्ट पकाना। एंटरटेनमेंट नाम की तो कोई चीज़ रह ही नहीं गई है। और हाँ, इस बार व्लॉग में अगर आप नोटिस करेंगे तो बच्चे को भी नहीं दिखाया है ज़्यादा ख़ास। डॉक्टरों से इतनी वैलिडेशन, इतनी वैलिडेशन दिलवा दी है कि भाई अब तो पता नहीं पब्लिक ने क्या समझ लिया, कितना समझ में आया है पब्लिक को। हाँ, इतना ज़्यादा समझ में आ गया कि आप madam के व्लॉग नहीं देखना है। व्लॉग आए हुए एक दिन से ऊपर हो गया, यानी कि एक दिन कंप्लीट हो गया, दूसरा दिन शुरू हो गया, लेकिन 5 लाख भी पूरे नहीं हो पाए हैं व्यूज़ अभी तक भी। पैकेट खोल रही हैं मठरी का, और वो मठरी का पैकेट कहाँ से आया है? हाँ जी, इनकी मम्मा लेकर आई हैं उसको। कहाँ से जी? जहाँ वो रहती थी, यानी कि जहाँ पहले रहती थी पुणे में, वहाँ से लेकर आई हैं। और कह रही हैं पैकेट खोलते ही जो खुशबू आई है अचार एंड ऑल। वैसे तो एक तरफ तो ये स्ट्रिक्ट डाइट कर रही है बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से, ऊपर से अचार और मठरी भी खा रही हैं। माना कि चीट डे है तो चीट डे में कुछ हेल्दी खाओ ना, अच्छा खाओ। एक तो मठरी फ्राइड होती है, टोटली फ्राइड होती है, ऊपर से अचार में दुनिया भर का तेल होता है। और सोचो तो सही, कुछ कहने को भी नहीं रहा है, सिर्फ इधर दिखा दिया चाय, इधर दिखा दिया मठरी, इधर दिखा दिया अचार, और बस उसके बाद कर दिया व्लॉग की शुरुआत। हाँ जी, तो ruhaan उठ गया है, अब वो मम्मी के साथ मस्ती कर रहा है। तब तक मैं अपने फेस को पैम्पर कर लेती हूँ, क्योंकि अब मुझे हो सकता है जो रूमर आपने सुने हो वो सही हो, कि हो सकता है मेरा कोई टीवी शो आ रहा हो। हालांकि मैंने तो अभी कुछ दिन पहले ये कहा है कि जब तक वो डेढ़ दो साल का नहीं हो जाता मैं कोई काम नहीं करूँगी। और भाई जब तक अगर कोई काम अच्छा सा आ गया तो कोई बात नहीं, मैं अपना प्रॉमिस भी तोड़ दूंगी, क्योंकि मेरे हस्बैंड ने भी तो यही किया था ना, उन्होंने भी अपना प्रॉमिस तोड़ दिया था। वैसे तो उन्होंने ये कहा था कि मैं काम से ब्रेक ले रहा हूँ, मैं पूरा टाइम अपने बच्चे को दूंगा, मैं प्रॉपर उसकी परवरिश देखूंगा, मैं चाहता हूँ कि उसकी परवरिश में मैं पूरे टाइम उसके पास रहूँ। लेकिन जैसे कोई शो आया, तुम कौन और हम कौन, और फटाक शो को ओके बोल दिया। यही देखने के लिए बाकी रह गया। तो कोई ऐसे लोग होते हैं ना जो शुरू में स्टार्टिंग स्टार्टिंग में अपने चैनल ओपन करते हैं, तो वो जो है होम रेमेडीज़ बनाते हैं, बताते हैं स्किन के लिए, फिर कुकिंग के लिए, कभी कुकिंग कर रहे हैं, कम-, कभी होम रेमेडी बना रहे हैं, यानी कि जैसे कि इनकी ननद ने किया था ना, चालू अपी ने किया था, वैसे ही madam जो है कोशिश कर रही हैं फिर से। लेकिन ये सारी चीज़ें काम आने वाली नहीं है madam, क्योंकि डाउनफॉल बहुत बुरी तरह से शुरू हो गया। जो एक था ना पहले आपके परिवार का कोई चीज़ थी, यानी कि ये तो बांधा हुआ जो तो कह लो या ये कह लो कि झूठा नाटक था या जो जैसे भी था आपका दिखावटी जो था वो हम साथ साथ है का, वो पूरी पोल पट्टी उसकी खुल गई है। लोगों को समझ में आ गया है कि आप लोग तो अपने खुद के भी एक दूसरे के सगे नहीं हो तो किसी और के तो खैर क्या ही बनोगे। और इतने बुरे दिन आ गए हैं बेचारी के, इतने बुरे दिन आ गए हैं कि जो कि कभी भी कोई टैक्स वगैरह नहीं लगाती थी, अब उसको टैक्स लगाने पड़ रहे हैं अपने नाम के, कॉफ़ी के, रेसिपी के, इंस्टा फूड के, इंडिया फूड के, बनाना के और ना जाने किस किस चीज़ के, जो मैंने आज तक कभी देखे नहीं थे इनकी video में, लेकिन अब वो टैक्स लगाने पड़ रहे हैं। लेकिन अफसोस के उन टैक्स का भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। लोग कैसे कैसे कमेंट कर रहे हैं, ओ my God, इतना हाई कॉस्टली फेशियल करवाने के बाद अब आपको होम रेमेडी की ज़रूरत पड़ रही है। ओ my God, facial के तो पैसे ही वेस्ट कर दिए आपने। और भाई क्रेजी कज़न जो है ना वापस से एक्टिव हो गए हैं। अब मैं नोटिस कर रही हूँ हर किसी की video पे उनके कमेंट आ रहे हैं। इवन उन्होंने अपनी प्यारी पूजनीय भाभी जो है उनके भी व्लॉग पे कमेंट किया है और कमेंट वैसे थोड़ा सा ऐसा है, चलिए आपको बताते हैं। जो लोग कमेंट कर रहे हैं उन लोगों को कमेंट करने के लिए बोल रहे हैं, दीपिका जी इन लोगों को भी थोड़ा सा ज्ञान दे दीजिए जिनको आपने पाल रखा है, मतलब समझ गए ना, यानी कि इनके ही अंधभक्त। तो वो जा रहे हैं हर किसी की वीडियोस पे कमेंट कर रहे हैं। इवन मैंने एक दो कमेंट और भी देखे थे जो कि उन्होंने शायद, शायद मासूम रिश्ते के बारे में भी कमेंट किया हुआ था। किसी ने यहाँ तक ही कमेंट किया था। वैसे तो मैं कभी कमेंट करती नहीं हूँ यहाँ आपके यहाँ पे या किसी के भी व्लॉग पे, लेकिन यहाँ मुझे कमेंट करना पड़ रहा है। आपको मुदाह जाना चाहिए और चालू के जो भी इन लॉज आए हैं उनसे मिलना चाहिए, क्योंकि वो हज से वापस आए हैं, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसे भाई कितना भी कुछ भी कह लो, इन लोगों को कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि ये लोग हैं ढीठ। इनको ना ही रिश्तों की, सिर्फ इनको रिश्तों पे ज्ञान देना आता है, ना कि रिश्ते निभाना। देख तो लिया था ना किस तरह से ईदी इस बार पहली बार ईदी वहाँ पे सेलिब्रेट की थी, इतना बड़ी महान हस्ती होने के बावजूद भी बाकी सबको कैसे गिफ्ट बांटती फिर रही थी। डॉक्टर को बड़े ही तरीके से सजा के बुझा के, बड़े अच्छे तरीके से, बड़े एक्सपेंसिव तरीके से, लेकिन अपनी बहन के यहाँ पे भेजी थी तो किस तरह से ईदी भेजी थी। तो बस इन लोगों का ना बस यही है कि अपने लिए अब रह गया सब कुछ, बाकी किसी की चिंता इनको नहीं है। अब अभी है इन्होंने अम्मी को भी छोड़ दिया है उनके हाल पे, क्योंकि चालू वहाँ पे रहती है तो ये ज़्यादा दखल अंदाजी कर नहीं सकते। तो बस इनकी जो लिमिटेशन है वो सिर्फ पापा तक की है, क्योंकि पापा भी इसलिए क्योंकि इनके पास जो रहते हैं। और लोगों ने भर भर के भर भर के कमेंट किए, क्योंकि फेशियल बना रही हैं, यानी कि स्क्रब कर रही हैं कॉफ़ी और चीनी को मिलाकर। तो लोग कह रहे हैं इतने एक्सपेंसिव झूठीज़ में जा जाके उसके बाद आप ये सब कुछ कर रहे हो, आपको शोभा नहीं देता, क्योंकि वो बात सच माने आपकी या ये बात सच माने आपकी। पहले मैं कॉफ़ी से स्क्रब करूँगी, उसके बाद मैं मास्क लगाऊंगी। तो पहले चीनी और कॉफ़ी का इन्होंने स्क्रब किया, जिसको देखकर बच्चा बुरी तरह से डर गया। वहाँ वॉइस ओवर क्यों किया था? रोते हुए बच्चे को भी दिखाओ, हंसते हुए खेलते हुए बच्चे को तो दिखाते हो, तो बच्चे का रोना कोई गलत तो होता नहीं है। बच्चे को रोना भी चाहिए, हंसना चाहिए तो रोना भी चाहिए बच्चे को, पर नहीं, रोते हुए बच्चे को तो बड़ी जल्दी म्यूट कर दिया ना भाई, किसी दिन बच्चे के रोते हुए की भी तो आवाज़ सुनाओ, वो भी प्यारी होती है। क्या बच्चे रोते नहीं है? बिल्कुल रोते हैं, लेकिन ये सब पॉजिटिव पॉजिटिव सब कुछ नकली और बनावटी दिखाना पसंद करते हैं, ओरिजिनल और रियल दिखाना कुछ भी पसंद नहीं करते। उसके बाद मैं आइसिंग करूंगी और हमारे यहाँ आइसिंग नहीं है, आइस सॉरी आइस नहीं है, क्योंकि हमने सारा फ्रीजर साफ कर दिया था, तो हम मम्मी से हमने उधार ले लिया। तो जैसे कि मैंने पहले ही कहा था कि इनकी मम्मी का पूरा घर बसाया हुआ है इन्होंने फर्स्ट फ्लोर पर, जहाँ इनकी सासू अम्मा रहती है ना, वहीं उनके सामने इनकी मम्मी भी रहती है और उनका पूरा घर बसा हुआ है, फ्रिज किचन सब कुछ है वहाँ पर। अब सोच के देखो, अपने फाइव बी एच के के जहान में उन्होंने अपनी मम्मी तक को जगह नहीं दी, अपनी मम्मी तक को एक कमरा नहीं दिया। वो नीचे से जाती हैं, ऊपर आती हैं, चाय बना के नीचे से लेकर आती हैं अपनी बेटी के लिए, तब बैठ के अपनी माँ बेटी साथ में चाय पी पाती हैं। तो क्या किसी और को तो खैर क्या ही जगह देंगी। पटरी की तरह से पड़े रहते थे इनके ससुराल में जो लोग इतने सारे आए थे, डेढ़ दो महीने वो रह कर गए हैं, लेकिन पटरी की तरह से पड़े रहे। मजाल अगर एक कमरा अपना दिया हो, इतना जो लग्जूरियस महल बना के रखा है ना उन्होंने फाइव बी एच के का, उसमें पांच बेडरूम है इनके, और उस पांच बेडरूम में एक इनका बेडरूम है और बाकी के गेस्ट रूम है और एक में इनके फादर इन लॉ रहते हैं। लेकिन मजाल कोई से भी बेडरूम का इन्होंने कमरा खोल कर दिया हो कि ना यहाँ पे आराम से सो जाओ, ज़मीन पे वहाँ पे मत पड़े रहो भिखारियों की तरह से। पर नहीं, इनका घर ख़राब हो जाएगा, इनका बेड बिस्तर ख़राब हो जाएगा, क्योंकि वो इस लायक ही नहीं है, क्योंकि ये समझती ही नहीं है उनको इस लायक कि वो आए। इस लायक तो भाई चालू भी नहीं समझती, क्योंकि चालू का भी एक बेडरूम खाली पड़ा रहता था, लेकिन जब लड़कियों को ऊपर सुला रही थी तो कैसे चटाई पे उनको ड्राइंग रूम में फैला के सुलाया था। मतलब उनको दो लड़कियां थी, अब जब शहर रह गई थी सारा के जाने के बाद, चलो तीन थी तो वो छोटे बेड पे नहीं सो पाती थी, लेकिन जब दो रह गई थी तो वो तो बड़े आराम से सो सकती थी ना बेड पे। पर ना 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 उसको बेड पे ना सुलाएंगे भाई, बेड ख़राब हो जाएगा, तो कहाँ सुलाती थी उसको, ज़मीन पे चटाई पे। तो ये तो इनके आपसी के रिश्ते हैं, बड़ ज्ञान बहुत देते हैं, ज्ञान बहुत बांटते हैं। ये जो ज्ञान बांटने का जो इनकी आदत है ना, इसकी वजह से ही इनका डाउनफॉल गया है, क्योंकि पहले इन्होंने अपनी फैमिली को सातवें आसमान पर बिठवाया लोगों की नज़रों में, और अब जब वो असलियत से वाकिफ़ हो गए तो उन्होंने उस सातवें आसमान पर से सीधा ज़मीन पर लाके गिरा दिया। मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही, ये स्क्रब देखना, फेशियल देखना, ये किसको इतनी पड़ी है जो खामखा की आपका ये देखेंगे जाकर, कोई नहीं देखना चाहता। और यही वजह है कि अभी तक भी पाँच लाख व्यूज़ भी कंप्लीट नहीं कर पाई है। छोटे छोटे जो व्लॉगर होते हैं ना, वो पाँच लाख व्यूज़ कंप्लीट कर लेते हैं थोड़ी सी देर में, और ये चौबीस घंटे से ज़्यादा हो गई, ये नहीं कर पाई हैं। तो madam संभल जाओ, संभल जाओ। जहाँ चालू के तीन हज़ार चार हज़ार कमेंट हो जाते हैं, वहाँ madam के सात सौ नब्बे कमेंट हैं ओनली। लो भाई, किसी ने तो पुराना किस्सा भी यहाँ पे उठा दिया है। कोई कमेंट में बोल रहा है कि हमें प्लीज़ बताइए कि आपको क्या फेस करना पड़ा था अपनी जो है इंटीरियर डिज़ाइनर के साथ, क्योंकि हम इंटीरियर डिज़ाइनर हायर करना चाहते हैं, तो हमें ये देखना है कि हमें क्या-क्या चीज़ें जो है ना ध्यान में रखनी चाहिए और क्या-क्या हमें फेस करनी पड़ सकती हैं। तो बताइए क्या हुआ था। ना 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 ना, ये नहीं बताएंगे कुछ भी, ना ही इन्होंने आज तक प्रॉपर तरीके से रूम टूर दिया, होम टूर दिया, कुछ नहीं दिया, ना बाथरूम ना कुछ एक्सेसरीज, कुछ नहीं दिखाई कि क्या लगाया था क्या नहीं लगाया था, क्योंकि वो तो ऑलरेडी इनकी पोल पट्टी खोल कर अपलोड करके सब जगह पे चली गई थी, रेडिट पे छाया हुआ था।
बेडरूम कैसा है, ड्राइंग रूम कैसा है, इंटीरियर कैसा है, कैसा इन्होंने डाइनिंग लिया है, कैसा इनका हॉल लग रहा है, कैसा इनका एक रूम लग रहा है। तो सारी पोल पट्टी तो खुल गई, तो बेचारों को अब क्या ही मिलेगा रूम टूर, होम टूर देने के लिए। अब फिर कह भी दी थी क्योंकि फ्री में और बहुत कम पैसों में काम कराना चाहती थी, तो भाई क्यों कर उसको जो है रखेंगे आगे के लिए, और उससे ज़रूरत से ज़्यादा काम करा रही थी, इसलिए वो छोड़कर भागी थी। और झूठ बोल रही है कि ख़राब कर दिया और वैसा कर दिया, ऐसा कर दिया। यही थी ना जो बार बार मेरी हार्ड वर्किंग गर्ल, मेरी डिम्पल, मेरी प्यारी, ओ माय गॉड, उसका तो बर्थडे भी सेलिब्रेट किया था इन्होंने। और जनाब माय गॉड, जनाब का केक लेकर आए, अपने हाथों से पकड़ा, केक कटवाया, स्लाइस कट करवाई, हक किया, ओ my God, लेकिन कुछ भी काम नहीं आया। आखिरकार उस बच्ची से इतना ज़रूरत से ज़्यादा काम ले रही थी कि उसको यहाँ से काम छोड़कर ही भागना पड़ा। और उसके बाद क्या बुराई की भाई, क्या बुराई की। फिर उसके बाद इनका झलक दिखलाजा शुरू हो गया। इन्होंने सोचा कि चलो अभी तो हमें लोगों की अपील की ज़रूरत है, लोगों की वोट की ज़रूरत है, लोगों की सहानुभूति की ज़रूरत है, तो आगे अगर हम अब ये सारे काम करेंगे तो हम लोगों की नज़रों में गलत हो जाएंगे, तो वो मामला दब गया। लेकिन एट the and वो मामला फिर उठेगा और फिर आपकी नज़रों में आएगा डेफिनेटली, क्योंकि ये फिर से होम रेनोवेट, घर रेनोवेट और पता नहीं क्या क्या रेनोवेट फिर से करवाएंगे, क्योंकि ये तो खुश थे ही नहीं ना उसके काम से। तो आप चिंता ना करो, ये आपको अभी नहीं बताएगी, कुछ टाइम बाद बताएंगी। और भाई एक और झूठ सुन लो, पहले तो ये झूठ सुन लिया आपने फेशियल का, स्क्रबिंग का, क्योंकि ये तो झूठ ही जाती हैं, महंगे महंगे एक्सपेंसिव सारे वहाँ पे क्लीन अप और फेशियल, लेज़र ट्रीटमेंट ये सब करा कर आती हैं। लेकिन ये सब लोगों को डाउन टू अर्थ दिखाने के लिए, रिलेवेंट दिखाने के लिए, लोगों से ये दिखाने के लिए कि देखो हम कैसे हैं, हम भी आप जैसे हैं, ये सब करके जानबूझ के दिखा रही है, क्योंकि व्यूज़ जो कम हो गए हैं। अच्छा भाई, अब अब लोगों को ये समझ में आ रहा है कि madam ने थोड़ा सा वेट रिड्यूस तो किया है और डेफिनेटली किया है, लेकिन उसकी असली वजह नहीं बताएंगी। उसको बताएंगी कि मैं क्या खा रही हूँ आजकल, मेरी क्या डाइट है, जिससे कि लोगों को क्यूरियोसिटी हो कि भाई हाँ इन्होंने क्या खा के वेट लॉस किया है। और झूठी एक नंबर की हैं। हाँ ज़रूर चीट डे पे ये इसको ज़रूर बनाकर खा लेती होंगी, क्योंकि ये स्मूदी पी रही हैं किसी तरह की, और या फिर वो कोई और जो है सप्लीमेंट पे किसी चीज़ पे तो है, क्योंकि बहुत जल्दी फ़र्क जो है ना वो जब तक कोई और चीज़ ना करो, क्योंकि हम तो पिछले चार साल से इनको फॉलो करते आ रहे हैं, हमने तो देखा नहीं है। हमेशा ये बहुत बार डाइट पे गई हैं कि मैं डाइट करूँगी, मैं डाइट करूँगी, मैं वेट लॉस करूँगी, लेकिन इतना रैपिडली कभी नहीं हुआ था जितना ये हो रहा है। तो डेफिनेटली इन्होंने भी वही किया है जो और लोग व्लॉगर कर रहे हैं, जो कि बहुत जल्दी फास्ट रिजल्ट देता है। और madam का ही नहीं, जनाब का और madam का दोनों का ही एक साथ जो है फटाक से वेट कम हो रहा है। लेकिन दिखाएंगी क्या कि नहीं मैं तो ये नाचने का रोल खा रही हूँ, मैं तो ये चिकन रोल खा रही हूँ, मैं तो ये खा रही हूँ, मैं तो वो खा रही हूँ। और फिर वो बना के एक आपको अपनी पहले से बनी बनाई जिस तरह से ये हमेशा सब बनाती रही हैं उस तरह से एक चिकन रोल की रेसिपी बनाकर आपको दिखा दी, जिससे कि आपको ये लगे कि ये खा के मेरा वेट कम हुआ है। तो भाई किसी भ्रम में मत रहना, ये खा के इनका वेट कम नहीं हुआ है। हाँ, लेकिन ये आप जो है अपनी मील में शामिल कर सकते हो, क्योंकि इससे प्रोटीन की रिक्वायरमेंट आपकी डेफिनेटली पूरी होगी लेस ऑयल के साथ साथ। और आप जब नाचने की रोटी खाओगे तो उसमें कार्ब में भी आपको फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट्स उसमें कम मिलेगा आपको। फाइनली दर्शन हुए हैं जनाब के, जनाब के साथ बेबी बैठा हुआ है और अब वो अपना क्या खा रहे हैं कि मैं ये खाता हूँ क्योंकि बहुत दिनों बाद खा रहा हूँ। खुद ही बता रहे हैं कितने दिनों में खा रहे हो, दो साल में खा रहे हो, क्योंकि दो साल से तो जनाब ने बहुत कोशिश ही कोशिश की है कि मैं वेट रिड्यूस करूँ, वेट रिड्यूस करूँ, लेकिन वो कर नहीं पाए थे। और अब वो क्या खा रहे हैं, सोटे वेजिटेबल खा रहे हैं विद चिकन खा रहे हैं, वो भी ऐसे ही खाते हैं। और madam क्या खाती हैं, madam भी सेम चीज़ें खाती हैं, लेकिन दिखाएंगी आपको कुछ और। और ये इनकी प्रॉपर डाइट नहीं है, क्योंकि ये प्रॉपर डाइटिशियन से कंसल्ट कर रहे हैं और प्लस कुछ सप्लीमेंट भी साथ में ले रहे हैं। एंड में आपको छोटे बच्चे के दर्शन भी मिलेंगे, यानी कि छोटा सा बच्चा आपको फाइनली देखने के लिए मिल गया है कि हाँ ये सो के उठा है और ये ऐसे हो रहा है, ये फंकी मूड में हो रहा है। फाइनली madam ने ये भी बताया कि वो जो रोल्स बनाए थे उसमें से नॉर्मल रोटियां जो है वो पिज़्ज़ा और नान के लिए भी भेजा है बनाकर। आफ्टर अ लॉन्ग टाइम उनकी जो है फरिश्ता बहुत थोड़ी सी जाग गई हैं, और वो क्योंकि अब सारे लोग सरक गए हैं तो फिर इन्होंने सोचा कि चलो मुझे भी एफर्ट ले लेने चाहिए, क्योंकि मेरा तो बिल्कुल अब मामला ठप हो चुका है, मुझे उसको वापस से खड़ा करना है, अपने आप को फिर से व्यूज़ लाने हैं, फिर से फरिश्ता बहू बनना है, फिर से सब कुछ करना है। अब क्योंकि खुद नाचने की रोटी खानी है तो इसलिए अम्मी को नाचने की रोटी का रोल बना कर दिया और अपनी मम्मी और बाकी के लोगों को नॉर्मल रोटी का बना के भिजवाया है। लेकिन भिजवा करने का क्या हुआ, अब आपने सिर्फ दिखाई दिया है, लेकर जाते, शूट करते, कंटेंट शूट करने का मौका मिलता, वापस से अम्मी मेरी प्यारी अम्मी ये सब कुछ करती तो थोड़े से हो सकता है जो इतने व्यूज़ आए इससे थोड़े और ज़्यादा बढ़ जाते। मैंने सोचा है कि वो जब तक जो है अभी खेल रहा है, मस्ती मार रहा है, फिर वो मुझे परेशान नहीं करेगा, इसलिए मैं इसकी व्लॉग की एंडिंग ले लेती हूँ। Madam अगर आप एंडिंग नहीं भी लेती तब भी आपका व्लॉग एंड ही हो जाता, क्योंकि देखा तो किसी ने है नहीं ये। आज का ये व्लॉग आपको कैसा लगा प्लीज़ बताइए। Madam बिल्कुल भी अच्छा नहीं था, प्लीज़ अल्लाह के वास्ते मत बनाइए अपने व्लॉग। आप जो काम अपना करती आ रही हो ना पिछले एक डेढ़ साल से, बस वही कीजिए, जो कि किसी को नहीं पता कि करती क्या हो। जैसे मैंने नीचे भेज दिया था वैसे भी आप नॉर्मल रोटी में भी खा सकते हो, नाचने की रोटी में भी खा सकते हो। जैसे मैंने रोल बना के नीचे भेज दिए, Madam सिर्फ आपने बताया है, दिखाया तो है नहीं, दिखाना चाहिए इतना गलत बात है, दिखाना भी चाहिए था। वो अलग बात है कि पिज़्ज़ा चिकन नहीं खाती है, लेकिन मैंने फिर भी भेज दिया था कि नहीं मैं कहूँगी ज़बरदस्ती खाओ, ज़बरदस्ती खाओ, चाहे वो पीस खाती हो या नहीं खाती हो। अरे Madam अगर आपको इतना ही ख्याल होता ना तो शायद उस लड़की के रिजल्ट पर कुछ ज़्यादा अच्छा असर होता और ऐसा रिजल्ट उसका नहीं आता। और अभी भी जो चीज़ें बिगड़ रही हैं उसको टाइम रहते आप संभाल सकते थे, क्योंकि ऐसी बात नहीं है घर में आपकी बहुत चलती है और डेफिनेटली आपकी ही चलती है। वो अलग बात है कि जब आपने अपना हाथ खींचा तो पूरी तरह से खींच लिया। देखने वाली बात यह है कि चालू फिर कितने दिन में आती है, उतने दिन में madam कुछ कर पाती हैं कि नहीं कर पाती, ये तो वक्त आएगा तो ही पता चलेगा। वैसे तो बहुत सुपर बोरिंग व्लॉग था, लेकिन उसमें से मैं कुछ पॉइंट ले पाई। I hope आपको पसंद आया हो। पसंद आया हो तो क्या करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल पर पहली बार आए तो subscribe करना है। और आपकी क्या ओपिनियन है प्लीज़ मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट video में, टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।